हेलो दोस्तों, welcome back to the channel Srishti study point. यहाँ पर हम स्टाफ नर्स जो UPPSC ने भी एग्ज़ाम कराया है स्टाफ नर्स का, उसके यहाँ पर क्वेश्चन सॉल्व करने वाले हैं। TOTAL 170 क्वेश्चन आए थे और इससे पहले एक वीडियो में मैं 50 क्वेश्चन पूरे सॉल्व करा चुकी हूँ जीएस और हिंदी के। जो बचे हुए नर्सिंग के क्वेश्चन हैं यहाँ पर आपको दिख रहे हैं, 120 क्वेश्चन जो नर्सिंग के हैं वो इस वीडियो में सॉल्व कराऊंगी। तो TOTAL 100 क्वेश्चन, 170 क्वेश्चन मैं यहाँ पर आपको सॉल्व करा दूंगी। तो ये जो क्वेश्चन होंगे इनके आंसर बिल्कुल कोशिश की है मैंने सटीक आंसर देने की। वीडियो को पूरा देखिएगा और अपने दोस्तों में शेयर भी कर दीजिएगा जिससे कि वो भी अपने आंसर्स के मिलान कर लें। तो यहाँ पहला क्वेश्चन है, ये देखिए इंग्लिश हिंदी दोनों में मैं आपको यहाँ पर दिखाती चलूँगी। बहुत से बच्चों ने हिंदी में रीड किए होंगे क्वेश्चन, बहुत से ने इंग्लिश में किए होंगे, तो दोनों के लिए आराम रहेगा। इक्यावनवा क्वेश्चन है, लेकिन नर्सिंग का ये पहला क्वेश्चन है आपके सिलेबस का, लेकिन एग्जाम में ये इक्यावनवा क्वेश्चन था। 170 तक हम चलेंगे इक्यावन से लेकर। Each breast has one of the following number of mammary lobes और सेक्शन, यानी कि प्रत्येक स्तन में मेमोरी लोब की कितनी संख्या रहती है, तो 15 से 20 रहती है। अगला है यहाँ पर बावनवा, द एज ऑफ एल्डरली, यहाँ पर है प्राइमी ग्रेविडा वुमेन एज, यानी कि बुजुर्ग प्राइमी ग्रेविडा वुमेन की जो उम्र होती है वो कितनी होती है, तो वो 30 साल से ज़्यादा होती है। यानी कि अगर 30 साल से ज़्यादा एज पे कोई वुमेन जो है प्रेग्नेंट होती है उसके लिए यहाँ पर बोला जाता है ये। अगला है यहाँ पर तिरपनवा क्वेश्चन, समाजशास्त्र शब्द का अर्थ क्या है, यानी कि the word sociology is referred to, तो यहाँ पर यही है study of human relationship and व्यवहार एंड बिहेवियर, तो इसका ए आंसर है तिरपनवे का। चौवनवा क्वेश्चन देखते हैं यहाँ पर, ये है all of the following are predisposing factor for the carcinoma cervix except, इसके अलावा एक इसमें सिवाय है। तो यहाँ पर जो चौवनवा क्वेश्चन है इसका उत्तर होगा single child birth. Single child birth कोई इसका कारण नहीं है कार्सिनोमा सर्विक्स का, और सब जो हैं इसके कारण हो सकते हैं। तो ए इसका उत्तर है चौवन का। पचपन पे आते हैं कि the commonest cause of peripheral neuropathy is developed in developed countries में जो है पेरिफेरल न्यूरो जो न्यूरोपैथी है उसका अधिकांशतः कारण क्या देखा गया है, तो डायबिटीज़ मेलिटस जो है जिसे हम लोग शुगर की बीमारी कहते हैं वो देखा गया है। ठीक है, इसका पेरिफेरल न्यूरोपैथी का सबसे बड़ा कारण। अगला क्वेश्चन है हु पायनियर्ड मॉडर्न नर्सिंग, यानी कि आधुनिक नर्सिंग का अन्वेषण या जो आधुनिक नर्सिंग की जो शुरुआत थी या जिसकी खोज कहते हैं वो किसने की थी, पायनियर्ड किसने किया था, तो फ्लोरेसेंस नाइटिंगेल ने किया था। अगला यहाँ पर क्वेश्चन है which of the following is a volatile memory, तो वोलेटाइल मेमोरी जो है वो रैम होती है। ये कंप्यूटर से रिलेटेड क्वेश्चन आ गया आपका। फिर अट्ठावनवा क्वेश्चन है all of the following are example of application software except, application के सॉफ्टवेयर के सारे एग्जाम्पल हैं एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर के, लेकिन एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर की बात हो रही है एप्लीके, ठीक है, लेकिन इसमें से एक जो है वो इसका एग्जाम्पल नहीं है, तो इसका एग्जाम्पल विंडो टेन जो है वो नहीं है, और सब जो है एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर के एग्जाम्पल है, यानी कि कोई ना कोई ऐसा सॉफ्टवेयर जो किसी एप्लीकेशन में यूज़ होता हो। फिफ्टी नाइन्थ क्वेश्चन है यहाँ पर जो आपको है मैच करना है, मैच द फॉलोइंग। तो यहाँ पर मैं आपको बता दूँ, देखिए तरीका ये पूरा यहाँ पर लिखा है, अगर आपको इसमें एक भी पता होगा तो आप इसका आंसर लगा लेंगे। फिफ्टी नाइन का, फिफ्टी नाइन का यहाँ पे वैसे मैं आपको बता दूँ डी आंसर है, ठीक है, यहाँ पे डी आंसर है और इसका आप यहाँ पर मिलान कर लीजिएगा। ये थोड़ा सा शॉर्ट करके मैं आपको दिखा दे रही हूँ, ठीक है, कौन सा सेंटर कहाँ पे है। तो डी के, के मतलब डी, डी आंसर का मतलब क्या है, डी वाले का थ्री होगा, तो यानी कि कोलंबो प्लान जो है वो नाइनटीन फिफ्टी में आया था। इस तरह से आप इसको मिलान कर लीजिएगा तो हो जाएगा। फिर आ जाता है sixty question, when H I V cases are और any disease is reported from all over the India, the situation is, जब एच I we की केसेस आपको ऑल ओवर द इंडिया से मिलते हैं, रिपोर्टेड मिलती हैं, तो उस केस को क्या कहते हैं, ये मैंने क्वेश्चन कराया भी था आप सभी को। तो इसका आंसर यहाँ पर इसे एपिडेमिक कहेंगे, पेंडेमिक, एंडेमिक ये सब बता रखे थे, तो एपिडेमिक कहते हैं। First trimester is up to, pregnancy को लेकर हो रहा है तो वो ट्वेल्व वीक का होता है फर्स्ट ट्राइमेस्टर। सिक्सटी वन का यहाँ पर जो है आंसर आपको बी देखने को मिलेगा। सिक्सटी टू है non pitting oedema is seen in which of the following disease, तो वो जो यहाँ पर आपको दिखती है वो फाइलेरियसिस में दिखती है। अगला है यहाँ पर which of the following vaccine is contradicted in pregnancy, pregnancy में कौन सी डिजीज़ जो है वो कॉन्ट्राडिक्ट है, नहीं लगानी चाहिए, तो वो है वेरीसेला, ठीक है, वेरीसेला जो होती है छोटी माता वाली डिजीज़ वो। यहाँ पर है ए पेशेंट, फिर अगला क्वेश्चन है, या तिरसठ हो गए, चौंसठवां क्वेश्चन है, इसको हिंदी में भी पढ़ लेते हैं। स्टेरॉइड थेरेपी पर मरीज को कैसे सिखाया जाना चाहिए, यानी क्या patient on steroid therapy should be taught to, क्या उसे सिखाया जाना चाहिए कि आपकी जो दवा है वो एकदम टूटनी नहीं चाहिए, आप दवा को अचानक बंद ना करें, not to discontinue medication abruptly. अगला है यहाँ पर ये लिखा है burn assessment is done by the rule of, तो रूल ऑफ ये पैंसठवां आंसर है, रूल ऑफ नाइन है, ठीक है, रूल ऑफ नाइन डी है इसका। छियासठवां क्वेश्चन है ये, यहाँ पर देखिएगा, most accepted definition of health किसने की, हेल्थ की जो सबसे ज़्यादा मानने वाली जो परिभाषा है स्वास्थ्य की वो किसने दी थी, डब्ल्यू एच ओ ने दी थी, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने। Which of the following drug is a glycoside, कौन सी ड्रग जो है वो ग्लाइकोसाइड है, तो डिगोस डिजॉक्सिन जो है, डिजॉक्सिन जो है वो ग्लाइकोसाइड जो है वो डिजी दवा है।
अगला यहाँ पर following drug can be safely use in pregnancy, कौन सी ड्रग जो है वो सेफली यूज़ होती है केवल एक को छोड़कर। ये जितनी भी ड्रग हैं वो सेफली यूज़ होती है, लेकिन एक नहीं होती, वो होती है वारफारिन। कौन सी है? वारफेरिन जो है इसको यूज़ नहीं करते हैं प्रेगनेंसी में। अगला सिक्सटी नाइन्थ है यहाँ पर, सिक्सटी नाइन्थ देखिए, the number of basic needs of patient as identified by Hudson include. तो जो नंबर ऑफ बेसिक नीड्स हैं पेशेंट की वो कितनी होती हैं, तो वो चौदह बेसिक नीड्स होती हैं। All of the following are barriers method, सब बैरियर मेथड हैं, मतलब जो आपकी प्रेगनेंसी उसको रोकने के लिए केवल एक यहाँ पर जो है नहीं तो डायाफ्राम जो है वो ये नहीं है, ठीक है, और सब जो है प्रेगनेंसी को रोकने के मेथड है। इकहत्तरवा क्वेश्चन है, the vitamin present in low level of breast, तो विटामिन डी जो है बहुत कम मात्रा में ब्रेस्ट मिल्क में पाया जाता है। फिर यहाँ पर है एक्सपल्शन ऑफ फीटस अकर्स, तो ये है fourth stage of labour. Foetus बाहर कब निकाला जाता है? लेबर की चौथी स्टेज पे, दर्द की चौथी स्टेज पर। हाइपोगैमी को क्या कहते हैं? तो हाइपोगैमी को यहाँ पर जो है वो कहते हैं प्रेटिलोमा, प्रेटिलोमा भी कहते हैं। अगला है यहाँ पर प्रतिलोमा। Normal range of serum sodium in human body, तो ह्यूमन बॉडी इसमें इसका उत्तर है 135 से 145 एम ई क्यू प्रति लीटर ऐसे करके है, ठीक है। अगला है which of the following statement is correct about cere cerebrospinal fluid in acute bacterial meningitis, तो इसका उत्तर यहाँ पर पचहत्तरवें का है ग्लूको ग्लूकोज कौन जो कंटेंट है वो बढ़ गया है, इसमें ग्लूकोज की मात्रा बढ़ जाने के कारण एक्यूट बैक्टीरियल मेनिंजाइटिस में सेरिब्रो स्पाइनल फ्लूइड के बारे में यहाँ पर बात की गई है। अगला है मल्टीपर्पज़ हेल्थ वर्कर स्कीम जो है यानी कि बहुउद्देशीय स्वास्थ्य कार्यकर्ता योजना किसकी अनुशंसा के बाद शुरू की गई थी? तो ये करतार सिंह कमेटी थी, इसके बाद ये शुरू की गई थी। सतहत्तरवा है pain at McBurney's point is the characteristic of which disease. McBurney बिंदु पर दर्द किस बीमारी का वो है? तो ये अपेंडी अपेंडिसाइटिस जो होती बीमारी उसकी वजह से होता है, ये नेवल के आसपास दर्द होता है। अगला यहाँ पर है seventy is the term sociology किसके द्वारा दी गई थी? The term sociology was introduce या क्वाइंड बाय the, तो इसका उत्तर यहाँ पर है अगस्त काम्टे के द्वारा। अगला यहाँ पर है seventy nine, which of the following is the commonest bacteria causing catheter associated urinary tract infection, तो ये है एस्चेरिचिया कोलाई, बी सेवेंटी नाइन का यहाँ पर बी आपको देखने को मिलेगा। फिर है एट्टी, एट्टी का फैमिली हेल्थ नर्सिंग प्रोसेस जो है वो क्या कहलाती है? तो इसका मतलब होता है ए ऑनगोइंग एंड डायनामिक, ठीक है। इसके बाद यहाँ पर है eighty one, all of the following are component of epi एपिडी एपिडेमियोलॉजिक ट्रायड, ठीक है, ये महामारी विज्ञान की बात हो रही है। एक्सेप्ट ये सब हैं लेकिन एक नहीं है, उनका एक ट्रायंगल बनता है उसमें, ठीक है, इसके लिए महामारी विज्ञान का, तो उसमें ट्रीटमेंट भी, उसमें जो है होस्ट होता है, एजेंट होता है और एनवायरनमेंट होता है, लेकिन ट्रीटमेंट नहीं होता, ठीक है, ट्रीटमेंट यहाँ पर नहीं होता है, तो ये ट्रीटमेंट इसका यहाँ पर आंसर होगा, एक ट्रीटमेंट उस ट्रायंगल के अंतर्गत नहीं आता। 82 है the minimum number of antenatal visit require as per the maternal and child health programme are, यानी कि मातृ और शिशु स्वास्थ्य कार्यक्रम में न्यूनतम आवश्यकता के रूप में प्रसव पूर्व कितने दौरे करने चाहिए कि कोई प्रेग्नेंट है उसकी बेबी होने से पहले कितने दौरे होने अनिवार्य हैं, तो यहाँ पर 4 दौरे जो 4 है वो होने अनिवार्य हैं। The viral haemorrhagic disease cause by virus and transmitted by infected mosquito bite, mosquito bite के द्वारा इसको फैला दिया जाता है, ये कौन सी बीमारी है और हेमोरेज डिजीज, डिजीज़ है, तो ये जो है वो येलो फीवर है, ठीक है। फिर यहाँ पर मैच करना है, चौरासी क्वेश्चन है, तो चौरासी क्वेश्चन का यहाँ पर मैं आंसर बता देती हूँ। इसका आंसर बी है आपको, ए का थ्री, बी का फोर, सी का वन और डी का टू। ध्यान से इसके आंसर को ध्यान से मैच कीजिएगा। पिचासी क्वेश्चन है, एपिडेमिक ड्रॉप्सी किस वजह से होती है, यहाँ पर लिखा है एपिडेमिक ड्रॉप्सी किसके कारण होती है, तो इसका उत्तर यहाँ पर है, ये है सेंगुइनारिन की वजह से, सेंगुइनारिन की वजह से होती है। छियासी क्वेश्चन है, most effective way to sterilising all glasswares, तो सबसे इम्पॉर्टेंट यहाँ पर हॉट एयर अवन है। आप अपने भी जितने भी ग्लासवेयर होते हैं हॉस्पिटल में, अगर उनको स्टरलाइज करना चाहते हैं तो हॉट एयर अवन में सबसे सही तरीके से होते हैं। अगला है the age and sex structure of population may be best describe as, तो सतासीवा है यहाँ पर, तो इसका है पॉपुलेशन पायरामिड, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने आपको बता दिया ये पॉपुलेशन पायरामिड सत्तासी का उत्तर है यहाँ पर। आयु और लिंग संरचना के आधार पर जनसंख्या को आप सर्वोत्तम रूप में अगर बढ़ना बताना चाहते हैं तो आपको जनसंख्या पिरामिड बनाना पड़ेगा। फिर यहाँ पर है कुप्पुस्वामी वर्गीकरण, classification is based on all the following, जो सभी के द्वारा कुप्पुस्वामी क्वालिफ वो क्लासिफिकेशन में सब कुछ आया था, लेकिन एक चीज़ नहीं थी, वो थी टाइप ऑफ हाउस, घर के प्रकार इसमें नहीं जोड़े थे। बी है अठासी का। एट्टी नाइन है रिलायबिलिटी ऑफ द टेस्ट, जो reliable test, reliability of the test का मतलब क्या होता है, परीक्षण की विश्वसनीयता का मतलब क्या होता है, माप में स्थिरता, कंसिस्टेंसी ऑफ द मेजरमेंट, आपका जो माप की जो आप मेजरमेंट ले रहे हैं वो एक स्थिर रहे, ऐसा नहीं हो फ्लक्चुएशन हो, है ना, तभी तो रिलायबल रहेगा वो। All all are true about the neonatal complication due to diabetic pregnant mother, मतलब ये सारी जो हैं वो लिखा है मधुमेह से यानी कि शुगर से पीड़ित जो गर्भवती माँ के कारण नवजात शिशु में होने वाली जटिलताएं के बारे में सभी सत्य हैं, केवल एक यहाँ पर जो है वो सत्य नहीं है, तो वो है हाइपोमैग्नीश हाइपोमैग्नीसीमिया। हाइपोमैग्नीसीमिया नब्बे का यहाँ पर आपको बी देखने को मिलेगा। अब इक्यानवे क्वेश्चन पे आते हैं। यहाँ पर है calcitonin hormone is secreted by, calcitonin hormone किसके द्वारा सिक्रीट किया जाता है? तो वो किया जाता है पैराफॉलिकुलर सेल्स के द्वारा। अगला यहाँ पर है बानवेवा question, all of the following are metabolic caused of delirium. जब ये सारे हैं, ये लिखा है कि सारे डेलीरियम के मेटाबॉलिक कारण हैं, लेकिन एक नहीं है यहाँ पर डेलीरियम का मेटाबॉलिक कारण, तो इसका उत्तर यहाँ पर आपको बी देखने को मिलेगा, हेपेटिक एनसेफेलोपैथी। ठीक है, ये बी इसका यहाँ पर उत्तर है बानवे का। तिरानवा है यहाँ पर, यहाँ पर एक्सेप्ट लेकर आया, देखिए all of the following are component of sensation of pain, pain के सेंसेशन के लिए सारे हैं लेकिन एक नहीं है, तो इसमें जो एक यहाँ पर तिरानवे में नहीं है वो है परसेप्शन, परसेप्शन यहाँ पर नहीं होगा। अगला है which drug is effective in the treatment of leprosy, कौन सी ड्रग जो है लेप्रोसी यानी कि जो कुष्ठ रोग होता है उसके ट्रीटमेंट के लिए कारगर है, तो वो है यहाँ पर क्लोफेजिमिन, क्लोफेजाइमिन कह लीजिए या क्लोफेजिमिन। अगला यहाँ पर क्वेश्चन है एक, ये मैच करना है ये भी, तो इसको भी मैं आपको पचानवे का यहाँ का आंसर बता दे रही हूँ, तो इसका आंसर है यहाँ पर ए है। ठीक है, इसको आप मैच कर लीजिएगा, ये जिस जिसका हो ये पचानवे का आंसर यहाँ पर ए देखने को मिल रहा है। ये इस तरह से मैं आपको एक बार दिखा दे रही हूँ। इसके बाद है छियानवे world population day, most important question और बहुत अच्छा क्वेश्चन है। ग्यारह जुलाई होता है, ठीक है, एक और एक दो बच्चे होते हैं वर्ल्ड पॉपुलेशन डे जनसंख्या, तो इससे आप दो बच्चे इस तरह से ग्यारह जुलाई आप रट सकते हैं। छियानवे का ग्यारह जुलाई उत्तर है। सत्तानवे है द मोस्ट कॉमन बैक्टीरिया जो बैक्टीरियल लोअर निमोनिया कॉज करता है, तो स्ट्रेप्टोकोकस निमोनी यहाँ पर ए उत्तर है सत्तानवे का। अट्ठानवे है कि एक्सेप्ट, देखिए ये भी आ गया कि जो ड्रग है शुड बी जो ब्रोंकियल अस्थमा में सभी ड्रग दी जाती हैं, केवल एक ड्रग ब्रोंकियल अस्थमा में नहीं जाती, वो दी नहीं जाती है एस्पिरिन, एस्पिरिन नहीं जाती। फिर है ई बी पी का मतलब क्या है, निन्यानवे में यहाँ पर क्वेश्चन पूछा है, तो इसका मतलब है एविडेंस बेस्ड प्रैक्टिस, जो ई बी पी का मतलब है। सौ को सौवा क्वेश्चन है, all of the following method are anti larval measures except, इनमें से एक जो है वो एंटी लार्वल मेजर्स के लिए जो है यूज़ नहीं होता है, तो वो है गैम्बिसिया एफिनिस, क्योंकि ये एक फ़िश है, ये एक फ़िश है, ठीक है, याद रखना, ये यहाँ पर गलत दे रखा है। अगला एक सौ एक है, in metabolic acidosis there is, metabolic acidosis में क्या होता है, तो excess loss of bicarbonate, bicarbonate का बहुत ज़्यादा नुकसान हो जाता है।
फिर इसके बाद 102 पे आते हैं। 102 का पूछा है कि इलेक्ट्रो कन्वल्यूस इलेक्ट्रो कन्वल्सिव थ्योरी ये लिखा है टाइम ड्यूरेशन फॉर इलेक्ट्रो, यहाँ पर पूरा लिखा है electro convulsive theory as per the American Psychiatric Association 1978 के अकॉर्डिंग क्या है। तो 102 का उत्तर यहाँ पर डी होगा, यानी कि जो पॉइंट टू से पॉइंट आठ सेकंड से भी कम ड्यूरेशन, वो बीच का समय लगता है, ठीक है, इस चीज़ को लेकर इसके ट्रीटमेंट के लिए। लिखा है इसमें अनुवांशिक रोग कौन सा है, तो बहुत कॉमन है, इसका आप आंसर दे भी देंगे। तो हीमोफीलिया जो होता है वो आनुवांशिक रोग होता है, ठीक है। इसके बाद है the purest form of water, rain water purest form होती है, बहुत कॉमन क्वेश्चन आया था ये। फिर रे, यहाँ पर लिखा है पूरा Rey Esterhiade, Rey Esterhiade complex figure test किसके लिए यूज़ किया जाता है, तो ये जो यूज़ किया जाता है वो विजुअल मेमोरी है उसके लिए किया जाता है। अगला है पर perceiving a rope as a snake, अगर आप एक, एक रस्सी को सांप की तरह अंधेरे कमरे में देख रहे हैं तो इसका मतलब क्या होता है, इल्यूज़न होता है। हमें एकदम इल्यूज़न सा होता है कि ये जो सांप है वो, ये जो रस्सी सांप है एकदम देख के, वो इल्यूज़न कहलाता है, ठीक है, 106 का। इसके बाद एकदम जो होता है ना वो इल्यूज़न का मतलब धोखा, धोखा कह सकते हैं। 107 है one of the following is an example of regression, इनमें से कौन सा जो है वो रिग्रेशन का एग्जाम्पल है। तो रिग्रेशन का एग्जाम्पल होता है returning to an earlier stage to cope with situation. कोई भी सिचुएशन है तो उससे बचने के लिए आप अपनी पिछली स्टेज पर वापस आ जाएंगे, तो वो होता है रिग्रेशन ऑफ, वो एग्जाम्पल होता है रिग्रेशन का। 108 है most commonly involve nerve in leprosy, leprosy में सबसे कॉमन नर्व जो यूज़ होती है वो कौन सी है, तो ये अल्नार नर्व है, लेकिन इसमें एक ये भी क्वेश्चन है सी, तो ये कंफ्यूजिंग है, इसमें बी या सी में से एक आंसर होगा। अगला है 109, 109 में लिखा है रिकमेंडेड प्रोटीन एडल्ट के लिए, वुमेन के लिए जो पाँच पचास किलोग्राम की, तो 40 ग्राम पर डे, क्योंकि आप देख लीजिए 1 किलोग्राम अगर आपका वज़न है तो आपको जो है ए, कितना आठ, एक किलोग्राम अगर आपका वज़न है तो पॉइंट एट ग्राम आपको जो है वो प्रोटीन हर हाल में लेनी चाहिए। इस तरह का है कुछ इनका पूरा रेशियो। फिर है amnesia resulting from brain injury damage is called, तो एमनेशिया तो इसको हम कहते हैं यहाँ पर, इसके बारे में अगर आपके ब्रेन में इंजरी हो गई है उस तरह की कौन सी भूलने की बीमारी दिमाग से संबंधित क्षति से होती है, 110 है, तो इसका उत्तर यहाँ पर है ए, इसे हम कहते हैं एंटीरोग्रेड, एंटीरोग्रेड एमनेसिया, ठीक है, एंटीरोग्रेड भूलने की बीमारी। अगला 111 है इन हिल्स एरिया में जो है पहाड़ी क्षेत्रों में एक उपकेंद्र की स्थापना जो है कितनी जनसंख्या के लिए की जाती है, सब सेंटर इस्टेब्लिश किया जाता है तो वो तीन हज़ार लोगों के लिए किया जाता है, प्लेन में जबकि पाँच हज़ार के लिए। Which of the following viral infection transmitted by tick, tick के द्वारा कौन सा इन्फेक्शन जो है वो ट्रांसमिटेड किया जाता है। 112 क्वेश्चन यहाँ पर, एक सौ बारहवां क्वेश्चन है, तो इसका उत्तर यहाँ पर के एफ डी है, ठीक है। यह है क्यासानूर फॉरेस्ट फॉरेस्ट डिजीज डिजीज़, ठीक है, क्यासानूर फॉरेस्ट डिजीज़, फॉरेस्ट माने वन है यहाँ पर, वन। फिर है इसका which of the following is an antidote for organophosphorus poisoning. अगर ऑर्गेनोफॉस्फोरस विषाक्तता है तो उसका विषहर औषधि इसमें से कौन सी है, तो विषहर औषधि जो है इसके लिए यहाँ पर जो होगी वो होगी मॉर्फाइन। क्या होगी? मॉर्फाइन होगी। अगला एक सौ चौदहवां क्वेश्चन है, इंडियन नर्सिंग काउंसिलिंग कब इस्टेब्लिश किया गया, तो ये उन्नीस सौ सैंतालीस में इस्टेब्लिश किया गया। फिर एक सौ पंद्रहवां क्वेश्चन है यहाँ पर, मानव हृदय का प्राकृतिक पेसमेकर कौन सा है, तो आपको पता है साइनोएट्रियल नोड होता है इसका। अगला है एक सौ सोलहवां क्वेश्चन, किस दवा के वजह से आनुवंशिक रूप से निर्धारित असामान्य प्रतिक्रिया को क्या कहा जाता है, genetically determined abnormal abnormal response to a drug is called, इसको क्या कहते हैं, एक सौ सोलहवां क्वेश्चन है, तो इसको कहते हैं इडियोसिंक्रेसी, इडियोसिंक्रेसी कहते हैं। एक सौ सत्रहवां क्वेश्चन है यहाँ पर, the clinical manifestation of a haemolytic disease of a foetus and newborn newborn are all, ये सब हैं, एक इसमें से नहीं है, एक इसमें से नहीं है एक सौ सत्रह का, तो इसका एक सौ सत्रह का इसका आंसर जो है आप दीजिएगा, ये मुझे समझ में नहीं आ पाया। अगला है डब्लू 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 की फुल फॉर्म, तो world wide world wide web होती है इसकी, तो ये सी एक सौ अठारह का यहाँ पर सी देखने को मिलेगा आपको। एक सौ उन्नीस का है यहाँ पर लिखा है कि जो clinical present all are the following clinical presentation of fragile S X syndrome, लेकिन एक्सेप्ट एक नहीं है इसमें, तो स्मॉल हेड जो होता है वो नहीं होता, जबकि फ्रेगाइल एक्स सिंड्रोम के सारे सिम्टम यहाँ पर होते हैं, छोटा सिर जो है इसका सिम्टम नहीं है। The medicine given for deworming, जो कि कृमि मुक्ति दिवस जैसे मनाते हैं और क्रम जो पेट में कीड़े हो जाते हैं उनसे मुक्ति पाने के लिए जो बच्चों को दवा दी जाती है वो सभी को पता है, वो दी जाती है अल्बेंडाजोल। अगला है आईक्यू लेवल अगर सेवेंटी और सेवेंटी नाइन के बीच है तो उसको हम बॉर्डर लाइन बोलते हैं। क्या बोलते हैं? बॉर्डर लाइन पर है बिल्कुल वो। एक सौ इक्कीसवां हो गया। एक सौ बाईसवां यहाँ पर है, ये एक सौ बाईसवां क्वेश्चन यहाँ पर है कि the normal central venous pressure कितना रहता है नॉर्मल, तो ये रहता है यहाँ पर एक सौ बाईस का, ये यहाँ पर बारह से पंद्रह सेंटीमीटर ऑफ वाटर। फिर ग्लूस glycosylate haemoglobin reflect the average blood glucose level of previous, तो ये जो एक सौ तेईसवां क्वेश्चन है यहाँ पर इसका सी है एक मंथ में, ठीक है। ग्लूकोसाइलेट हीमोग्लोबिन पिछले किस औसत रक्त स्तर के ग्लूकोज स्तर को कब दिखाता है, कितना, तो एक मंथ में। फिर है birth in India has to be register within कितने डेज़ में, तो ट्वेंटी वन डेज़ में हर हाल में आज जब भी किसी बच्चे की बन बर्थ हो तो उसको रजिस्टर हो जाना चाहिए इन जो रजिस्टर में होता है जन्म जन्म पंजीकरण वाले में। National nutrition policy was adopted by the government of India. Government of India के द्वारा एन एन पी जो है वो कब अडॉप्ट की गई थी, तो उन्नीस सौ तिरानवे में अडॉप्ट की गई थी। फिर ये सूची मिलान है, बहुत सरल है इसको 126 वाला, तो इसमें इसका उत्तर होगा बी, ठीक है, बी इसमें उत्तर यहाँ पर देखने को मिलेगा, इसको मिलान कर लीजिएगा। 127 क्वेश्चन है, which of the following bar shows the name of document. तो इसमें जो है क्विक एक्सेस टूल बार जो होता है उसमें क्या होता है, डॉक्यूमेंट के नेम आपको सामने शो करेंगे शॉर्ट फॉर्म में, ठीक है, इस तरह से है इसका ए है। 128 है द प्रेगनेंसी हाई, यहाँ पर है पूरा the pregnancy hyperemesis gravidarum may occur because of excessive, यानी कि गर्भावस्था में जो अत्यधिक उल्टी आने का कारण होता है वो क्यों होता है, तो एस्ट्रोजन की मात्रा उसमें हमारे बढ़ जाती है, इस वजह से एस्ट्रोजन जो है hormone. Psychoanalytical model was given by किसके द्वारा दिया गया था, तो ये सिगमंड फ्रायड के द्वारा दिया गया था। एक सौ अड़तीस है I M N C I का मतलब यहाँ पर क्या है, तो इसका उत्तर यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा integrated management to neonatal and childhood illnesses, ये डी इसका उत्तर है। 139 है एग्जाम्पल ऑफ लाइव वैक्सीन, तो मीजल्स वैक्सीन जो होती है वो लाइव वैक्सीन होती है। A very low weight infant जो होता है, किसी बच्चे की बर्थ बहुत कम वजन में है तो कितना कम माना जाएगा, अगर वो डेढ़ किलो से कम है तो उसको बहुत कम वजन का बच्चा माना जाएगा, है ना, वो डेढ़ सौ जो हाँ डेढ़ किलो ही हुआ ये। The smallest gland of human human body, तो पीनियल ग्लैंड जो है वो सबसे छोटी ग्लैंड है ह्यूमन बॉडी की। A patient lab result show serum creatinine level, creatinine level जो आप समझ जाइए कि ये किडनी से संबंधित है, अगर सेवन ग्राम मिलीग्राम है पूरा इसमें, तो फाइंडिंग जो यहाँ पर पूरा लिखा है, the finding would lead the nurse to place high highest priority on accessing intake और आउटपुट। इस पर ध्यान रखना चाहिए कि क्या व्यक्ति खा रहा है और आउटपुट टॉयलेट आ रही है नहीं आ रही है, इन चीज़ों को क्रिएटिनिन जो होता है। इसके बाद है breast feeding is contradicted in the one, कौन सी पोजीशन कौन सी कंडीशन में जो है ब्रेस्ट फीडिंग नहीं करानी चाहिए फीमेल को अपने बेबी के लिए, तो इसका है ये गैलेक्टोसीमिया इन इन्फेंट में हो तो ब्रेस्ट फीडिंग नहीं करानी चाहिए, ठीक है। इसका एक ये भी कारण हो सकता है, दो मुझे यहाँ पर इसके भी दिख रहे थे लेकिन मुझे ये डी वाला बिल्कुल सही लग रहा है। Pregnancy test is the best to estim estimation of the following, कौन से हार्मोन को एस्टिमेट करके पता चलता है कि वे फीमेल जो है प्रेग्नेंट है तो ह्यूमन कोरियोनिक, ये ठीक लिखा है, गोनेडोट्रोपिन हार्मोन, ठीक है। ये जब इसको, ये किस में आ जाता है, टॉयलेट के थ्रू ये आता है, तो इसको जब टेस्ट करते हैं तो प्रेगनेंसी जो है पॉजिटिव और नेगेटिव पता चलती है। Most common cause of low birth weight, सबसे ज़्यादा कॉमन कॉज, कॉज क्या है, कारण कि बच्चा जो कम वेट का पैदा होगा, तो प्री मैच्योर अगर बर्थ है बेबी की तो वो सबसे बड़ा कारण होता है। अगला यहाँ पर है the process in which there is exchange of ideas, thought, information, action and responses between two or more individual. अगर हम दो या दो से ज़्यादा लोगों के बीच में अपने आइडियाज़, अपने थॉट्स, एक्शंस, रिस्पॉन्सेज को हम अगर आदान प्रदान कर रहे हैं उनका, तो वो क्या कहलाता है, वो सामाजिक संपर्क कहलाता है, सोशल इंटरेक्शन। एक सौ सैंतालीस क्वेश्चन है यहाँ पर, the treating life threatening condition following step need to be taken in logical sequence. जीवन को खतरे में डालने वाली परिस्थितियों के ऊपर में तार्किक क्रम में निम्नलिखित कदम उठाए जाने की आवश्यकता है। अगर जीवन तो उनसे उबरने के लिए बात की जा रही है, तो सबसे पहले इसका यहाँ पर मैं आपको इसका पूरा बता दे रही हूँ क्या होगा। 147 का डी यहाँ पर आंसर आपको देखने को मिलेगा। फिर है 148 नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ न्यूट्रिशन कहाँ पे है, तो हैदराबाद में है, राष्ट्रीय पोषण संस्थान जो है। इसके बाद वन फोर्टी नाइन्थ क्वेश्चन है, इसका आंसर होगा बी, जो कि ये उत्तर गलत बता रहा है। पिटोसिस का मतलब गलत है, ये डायलेशन ऑफ प्यूपिल नहीं होता है, ठीक है, और सबका मतलब सही है। एक सौ पचासवां क्वेश्चन है, which article envisages the establishment of the National Commission for Schedule Caste, तो ये है आर्टिकल 338, ठीक है। इसके बाद यहाँ पर आ जाते हैं एक सौ इक्यावनवा क्वेश्चन, नेबुलाइजर में क्या दिया जाता है, तो एरोसोल जो है इसका उत्तर है डी। इसके बाद एक सौ बावनवा क्वेश्चन है, साइनेट, यह है साइनोटिक कंजेनाइटल हार्ट डिजीज़ के बारे में जो है कौन सा जो रोग होता है वो जो जन्मजात साइनोटिक हृदय रोग है, एक सौ बावनवा क्वेश्चन, तो इसका यहाँ पर जो होगा वो होगा टेट्रो, ये है tetralogy of Fallot, T O F जो है वो इसका उत्तर है। अब आते हैं एक सौ तिरपनवें क्वेश्चन पे। यहाँ पे एक सौ तिरपनवा क्वेश्चन है, यहाँ पर क्रेटिनिज्म पाया जाता है, तो क्रेटिनिज्म जो है वो हाइपरथायरॉयडिज्म में पाया जाता है। अगला एक सौ चौवनवा है, a defence mechanism in which a person justified his unjustifiable behaviour by giving acceptable reason. मतलब अगर किसी व्यक्ति ने अनुचित व्यवहार को स्वीकार करने, स्वीकार का कारण सही कारण दिया है तो इसको क्या कहते हैं, तो इसको यहाँ पर चौवन का जो आंसर है वो इसको कहते हैं और ये रैशनलाइजेशन, औचित्य स्थापन कहते हैं, उन्होंने उसको औचित्य जगह रख दिया। अगला यहाँ पर है the extension in which Excel file is save, जिसमें एक्सेल फाइल सेव होती है, तो ये है dot Excel S X, C इसका उत्तर है। एक सौ छप्पन है which of the following is order of thought, तो यहाँ पर एक सौ छप्पनवा में यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा। इसका ये एक सौ छप्पनवा के आंसर यहाँ पर इसका है डी, ठीक है, ये है इकोलिया, इकोलिया है शब्दानुकरण। Which of the following is the disorder of thoughts, यानी कि विचारों का विकार क्या होता है ये पूछा है। एक सौ सत्तावनवा है यहाँ पे, which of the following drug is an osmotic diuretic, एक सौ सत्तावनवा क्वेश्चन है, तो एक सौ सत्तावन का यहाँ पर बी आपको देखने को मिलेगा मैनिटोल, ठीक है, ऑस्मोटिक मूत्रवर्धक जो है वो मैनिटोल है। एक सौ अट्ठावनवा क्वेश्चन है, village health guide scheme was started, वो कब शुरू की गई थी एक सौ अट्ठावनवा, तो इसका उत्तर होगा ए उन्नीस सौ सतहत्तर में। Poverty is a kind of, ये एक सामाजिक समस्या है, तो इसका ए उत्तर होगा जो गरीबी। एक सौ साठवां क्वेश्चन है, एक्सटेंडेड फैमिली क्या कहलाती है, अगर हमारी विस्तृत परिवार है तो रिश्तेदारों की कई पीढ़ियाँ जो है वो एक्सटेंडेड फैमिली कहलाती है। Anti tubercular drug is use to treat meningeal tuberculosis is given for a nine month, नौ महीने के लिए दवा दी जाती है, ठीक है। ये टीबी के रोग की बात हो रही है जो जो ट्यूबरक्लोसिस होता है। इसके बाद all of the following antibodies can cross placenta, सारी एंटीबॉडीज़ प्लेसेंटा क्रॉस करती हैं लेकिन एक नहीं करती है। ये प्रेगनेंसी की बात हो रही है तो वो आईजीजी नहीं है, वो नहीं करती है प्लेसेंटा को cross. Which of the following drug is neurotransmitter, कौन सा ड्रग जो है वो न्यूरोट्रांसमीटर है, तो सभी को पता होगा डोपामीन, बी जो है यहाँ पर आंसर होगा। फिर एक सौ चौंसठवां क्वेश्चन है, common commonest cause of brain stroke, brain stroke का जो कॉमनेस्ट कॉज है वो क्या चीज़ है, तो इसमें ये है, ये जो यहाँ पर दिखा रहे हैं एक सौ एक सौ चौंसठ का यहाँ पर, तो ये हेड इंजरी जो है ये ब्रेन स्ट्रोक का कॉमनेस्ट कॉज है, है सिर में चोट लगना। अगला है एक सौ पैंसठ, the Oedipus complex occur in which stage, psychosexual development, तो इसका उत्तर यहाँ पर एक सौ पैंसठ में का उत्तर है बी, फैलिक स्टेज कहलाती है ये, ठीक है। एडिपस कॉम्प्लेक्स मनोलैंगिक विकार जो होता है वो फैलिक स्टेज होती है। Which of following C U E waste operating system कौन सा होता है, तो C U E waste operating system जो होता है वो होता है एम एस डॉक, ए इसका उत्तर है। वन सिक्सटी सेवन है, which of the following is common post operating complication कौन सी होती है, तो वो सबसे ज़्यादा है ये गैस्ट्री गैस्ट्रिटिस, पेट में म्यूकोसा में सोच, पेट में मतलब ऑपरेशन के बाद पेट में जो सूजन वगैरह आ जाती है वो दिक्कत होती है। वन सिक्सटी एट है, which of the best indicator of obstetric and neonatal care given before and around the time of birth, जन्म के समय से पहले और आसपास में जो प्रसूति और नवजात इन दोनों को जो देखभाल दी जाती है उसके क्या संकेत कैसे पता चलते हैं कि सही देखभाल दी गई है नहीं दी गई है? तो अंडर फाइव जो under five child mortality rate को देखा जाता है, ठीक है। इससे ये होता है कि आपने प्रसव के समय दी थी नहीं दी थी अच्छी देखभाल और बच्चे को दी नहीं दी, जिससे कि बच्चा जो है लंबे समय तक जीवित रह रहा नहीं दे रहा। अगर उससे पहले वो मृत्यु दर उसकी मृत्यु हो रही है तो इसका मतलब उसकी केयर जो थी बच्चे की और माँ की नहीं की गई। वन सिक्सटी नाइन है हेमे हेमाटे हेमेटेम्योसिस अकर्स, खून की उल्टी जो है किस बीमारी में होती हैं? तो खून की उल्टी जो होती हैं यहाँ पर 169 में यहाँ पर पेप्टिक अल्सर, जो आपके पेट में अल्सर है उसकी वजह से खून की उल्टी होने की संभावना रहती है। Upper motor neuron lesion, upper motor neuron lesion जो है वो उसकी विशेषता क्या है? तो वो है hyper active deep tendon reflexes, ये इसका सी उत्तर है। तो यहाँ पर मैंने 170 आपको पूरे क्वेश्चन कराने की कोशिश की है। कोई क्वेश्चन मुझे लग रहा है रहा तो नहीं है, हो सकता है इसमें ये ये वाला पेज मुझे लग रहा है रह गया है। ये 100 इसके बाद हाँ 121 के बाद ये जो था यहाँ पर 127 के बाद आ गए 136 पर। ये एक मिनट एक मिनट रुक जाइए, ये रह गया, ये वाला 128 वाला शायद रह गया है ये। तो इसमें ये क्वेश्चन यहाँ पर है 128 वाला, इसमें ये क्वेश्चन है कि आउटपुट डिवाइसेस में कौन सी है? तो स्कैनर जो है 128 में आउटपुट डिवाइस है। फिर 129 है कि जो स्कैन करता है, तो इसका उत्तर भी स्कैनर ही होगा, जो कंप्यूटर की सारी इमेजेस स्कैन कर लेता है, डॉक्यूमेंट को उसमें सेव रहने देता है, तो स्कैनर होगा। इसके बाद 130 है कि ये जो है कौन सी ड्रग जो है थाई थायरोटॉक्सिकोसिस में सबसे ज़्यादा इफ़ेक्टिव होती है, तो वो यहाँ पर होती है कार्बिमाजोल। कार कार्बिमाजोल जो है वो सबसे ज़्यादा इफ़ेक्टिव होती है। 131 है episode of wandering away from home is characteristic, तो अगर आप जो हैं अपने घर से दूर भागने के आपके अंदर विकार है तो उसको क्या कहते हैं? तो उसको डिसोशिएटिव एनीमिया कहते हैं, amnesia, dissociative amnesia. Maximum amount of gas which is present in atmosphere, तो वो नाइट्रोजन है। इसके बाद ये है द लिटरेचर रिव्यू एक्सप्लेन, तो वो क्या करता है कि one side of the main argument, कोई भी मुख्य तर्क का एक पक्ष उसमें दे देता है वो हो। फिर ये है कि फादर ऑफ इंडियन सोशोलॉजी, तो ये है गोविंद सदाशिव गुरुए, गोविंद सदाशिव गुरुए। एच टी एम एल की फुल फॉर्म पूछा है तो हाइपर टेक्स्ट मैं हाइपर इसकी होगी पहला हाइपर टेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज, इसकी पहली होगी 135 का पहला। तो ये जो क्वेश्चन थे ये रह गए थे थोड़े से, तो ये मैंने यहाँ पर आपको बता दिए हैं। मुझे लगा था एक पेज वास्तव में रह गया क्योंकि एक पेज जो है इसमें थोड़ा सा अरेंज सही से नहीं है। अगर वीडियो आपको अच्छी लगी दोस्तों तो लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। मिलूंगी अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार। दोस्तों में शेयर भी कर दीजिएगा।